जिस तरह इंसानी पोशन के लिए अच्छा एवं गुनवत्ता पूर्ण भोजन जरूरी है उसी तरह फसलों का पोशन भी जरूरी है लेकिन इसके लिए गुनवत्ता के पोशक उत्पाद कहां से ले आज यह बड़ा सवाल है आपसे पहले पॉड़कास्ट में हमने आपको बताया कैसे मिट्टी जांस, खेत की सही त्यारी और उप्चारत बीज के माधिम से गैहु लागत में आप साथ हजार रुपे तक बचा सकते हैं यदि आपने अभी तक पहले तीनों पॉड़कास्ट नहीं सुने हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिये लिंक से सभी पॉड़कास्ट आप सुन सकते हैं तो चलिए आगे गैहु की खेती में 55 एकर्ड बीस हजार रुपे तक की बचट वे कमाई के बाकी तेरे हजार रुपे की बात करते हैं हमने अपने पहले पॉर्ड़कास्ट में मित्ती जास के बात किन किन पोसक तट्वों एवं उरवर्वकों का इस्तमाल करना हैं इस पर बात की उनका कब वे कितना इस्तमाल करना है आज यहां इस पर बात करना भी बहुत ज़रूरी है अधिकतर किसानों को उर्वरक इस्तमाल की मात्रा का संग्यान नहीं होता है हलाकि किसी उत्पादों पर इसका वेवरन लिखा होता है लेकिन हर खेत की मिट्टी जांस के परिणाम अलग-अलग होने पर उर्वरक कैलकुलेट करने के लिए किसी विशेशगों की सलहा जरूरी है इसके लिए आप देहात किसान अप के माध्यम से भी अपने खेत के लिए उर्वरक कैलकुलेट कर सकते हैं इसे किसान साथियों कम या अधिक उर्वरक डलने की संभावना ने के बरावर हो जाती है और उजित मात्रा में उर्वरक इस्तमाल करने से आपकी लगभग 2,000 रुपे की बचत हो सकती है उर्वरक कैलकुलेट करने के लिए देहात किसान एप का लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ वहां से आप 20 से बजार तक की संपूर के सिश्वी धाओं के लिए इस शांदार एप को जरूर डाउनलोड करें इसके लावा किसान साथियों आप जानते हैं आर्थिक तंगी के चलते कैई किसान समय पर उर्वरक एवं फरसल उत्पात नहीं खरीद पाते या फिर सूद खोरों से महंगे ब्याज पर पैसा लेकर खेती लागत का सामान खरीदते हैं आपको बताना चाहूंगा इसकी जगे किसान क्रेडिट कार्ड या फिर देहात किरसी लागत रर्ण का फाइदा उठाकर किसान भाई आसानी से एक फसल अबदी में तीन हजार रुपे तक की बचत करते हैं बिल्कुल सही सुना आपने आसान किरसी रर्ण उच गुनवत्ता के उर्वर्क और फसल पोशक से जड़ी जानकारी के लिए आप भी अठारे सो दस च्छतिस एक सो दस पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं आगे हम आपको बताएंगे कैसे मंडियों में उपज के उचित भाव पाकर आप एक ही दिन में हजार रुपे की बचत कर सकते हैं इसके लिए हमारा अगला पॉड़कास सुनना बिल्कुल नहीं भूलें धन्यवाद